वेंडिंग मशीनें बहुत ही बढ़िया होती हैं, लेकिन आजकल ऐसा क्यों लगता है कि केवल स्नैक्स और पेय ही बेच सकती हैं? ऐसी वेंडिंग मशीन्स जो पैसे के बदले गले लगना भी स्वीकार करती हैं, वहां से लेकर रोबोटिक सुविधा स्टोर तक। आज हम ऐसी 20 मशीनों पर नजर डालते हैं जो दुनिया भर में हर जगह पर मौजूद होनी चाहिए। नंबर 20, गले लगाने वाली कोला वेंडिंग मशीन। अधिकांश मशीनें नगद, कुछ क्रेडिट या फिर डेबिट कार्ड स्वीकार करती हैं, कुछ बिटकॉइन भी स्वीकार कर लेती हैं, लेकिन सिंगापुर की एक यूनिवर्सिटी की ये मशीन गले लगाने के बदले में ड्रिंक्स देती है। आखिर वेंडिंग मशीन्स भी तो अकेलापन महसूस कर सकती है ना। इस कंपनी के एक प्रवक्ता का कहना है कि ये एक विज्ञापन का तरीका खुली खुशी है, जिसमें लोगों की मदद करके उनके चेहरे पर एक मुस्कान के जरिए साझा भावनात्मक संबंध बनाया जाता है। वे एशिया भर में ऐसी और अधिक मशीनों को जारी करने की योजना बना रहे हैं। नंबर 19, छाता वेंडिंग मशीन। ऐसा लगता है जब भी हम एक छाता ले जाना भूल जाते हैं तभी हम बारिश में फंस जाते हैं, इसलिए हमारे पास एक ऐसी मुफ्त छाता वितरण मशीनें और अधिक होनी चाहिए। डाइडो ड्रिंको के कर्मचारी छतरियों वाली अपनी मशीनों को रेलगाड़ियों में छोड़े गए छातों से भर देते हैं। ये कई रेलवे कंपनियों द्वारा प्रदान किए गए हैं और ये मशीनें कुल 16 प्रांतों में मौजूद हैं। छतरियों को उधार पर लेने वाले 70% लोग अंततः उन्हें मशीनों को ही वापस कर देते हैं। ये एक अद्भुत अवधारणा है और अब एक स्टार्टअप भी इसमें पूंजी लगाना शुरू कर रहा है। वहीं दूसरी ओर वैंकूवर में अम्ब्रा सिटी नामक एक सेवा है जिसमें आप मुफ्त छतरियों के लिए साइन अप कर सकते हैं। यदि 48 घंटों के भीतर कियोस्क के जरिए इनको वापस नहीं किया जाता है तो उपयोगकर्ता के क्रेडिट कार्ड से प्रत्येक अतिरिक्त दिन के लिए दो डॉलर से अधिकतम बीस डॉलर का शुल्क लिया जाता है। यदि आप छतरी को समय पर वापस करने की सावधानी बरतते हैं तो ये सेवा प्रभावी रूप से मुफ्त है। नंबर 18, रैंडम जैकपॉट मशीन। कभी-कभी मुझे लगता है कि एकाएक कोई स्लॉट मशीन कहीं से भी प्रकट हो जाए और निकटतम कसिनो में ड्राइव करने की आवश्यकता ही ना पड़े। ये वेंडिंग मशीन पूरी तरह से स्लॉट मशीन नहीं है, लेकिन लगभग 1000 येन या 9 अमेरिकी डॉलर के लिए ये एक वास्तविक जुए जैसी है, जिसमें आपको जो मिलेगा वो कुछ भी हो सकता है। माना जाता है कि इस मशीन में सब कुछ कम से कम 9 डॉलर का है, लेकिन बहुत ज्यादा की उम्मीद ना करें। एक बार एक आदमी को बिल्ली की टोपी मिली थी जो उसने शायद पहले भी एक बार पहनी हुई थी। यह सामान्य मिस्ट्री बॉक्स मशीन आपको जापान में मिलेगी। इसका प्रत्येक बॉक्स एक छोटी सी कहानी बताता है और अंदर से कोई नाश्ते की वास्तु भी मिलती है। मुझे उम्मीद है कि ये आलू चिप्स का कोई नया स्वाद तो नहीं होगा। नंबर 17, बैंड मर्च। जब आप कॉन्सर्ट में होते हैं तो अक्सर एक दुविधा होती है कि आप स्मृति चिन्ह खरीदना तो चाहते हैं, लेकिन बीच में शो को छोड़ना नहीं चाहते और लंबी लाइन में इंतजार भी नहीं करना चाहते। फ्रांस के रॉक बैंड फीनिक्स ने इसके बारे में कुछ करने का फैसला किया और इसलिए उन्होंने एक वेंडिंग मशीन सुपर मर्केंटो बनाई। वे इसे अपने साथ ले गए और उनके रिकॉर्ड लेबल ने कहा कि ये लोगों को काफी अच्छा भी लगेगा। इसके जरिए लोगों को क्रेडिट कार्ड के साथ भुगतान करने और दुकानों पर लंबी लाइन में इंतजार किए बिना खरीदारी करने की अनुमति मिली। नंबर 16, AC coffee vending machine.
ये बिल्कुल एक चमत्कार की तरह लगता है। Dutch coffee company do Egbert ने एक ऐसी वेंडिंग मशीन बनाई है जो मुफ्त कॉफी का वितरण करती है। आपको बस इतना करना है कि उस पर जमाई लेनी है। चेहरे में मांसपेशियों की गतिविधियों को ट्रैक करने के लिए मशीन चेहरे की पहचान सॉफ्टवेयर का उपयोग करके करती है। जब इसे किसी जमाई का पता लगता है तो ये उस नींद वाले व्यक्ति के लिए एक कप में कॉफी डालती है। कंपनी की रणनीति दरअसल मशीन को दक्षिण अफ्रीका के व्यस्त ओ आर टेम्बो हवाई अड्डे पर रखने और थके हुए यात्रियों को मुफ्त कॉफी देने की थी, इस सोच के साथ कि ताकि लोगों को कॉफी का स्वाद लग जाए और उनकी बिक्री होने लग जाए। नंबर पंद्रह, स्कूली दवा मशीन। सीवीएस फार्मेसी ने अपने कुछ उत्पादों को देश भर में वेंडिंग मशीनों द्वारा हवाई अड्डों, सार्वजनिक परिवहन स्टेशनों, कार्यालय पार्कों और कॉलेज परिसरों जैसी व्यस्त जगहों पर रखकर अधिक सुलभ बनाने का निर्णय लिया। एक रेडिट उपयोगकर्ता ने अपने स्कूल की सीवीएस मशीन की एक तस्वीर अपलोड की और उपयोगकर्ताओं ने तुरंत ध्यान दिया कि इसमें पहले के मुकाबले पेडिलाइट दवा खत्म हो चुकी थी, जो कि कॉलेज परिसरों पर लगातार हैंगओवर के उपचार के लिए इस्तेमाल हुई थी। ऐसा नहीं है कि मुझे यही याद आ रहा है। वैसे भी ये मशीन अन्य ओवर द काउंटर उपचार, व्यक्तिगत देखभाल और स्वच्छता की चीजें जैसे स्वस्थ स्नैक्स और पेय पदार्थ और यहाँ तक कि कार्यालय की सामग्री जैसे कि फोन चार्जर भी रखती है। अधिकांश वेंडिंग मशीनों के विपरीत इसमें एक ऑन स्क्रीन मेन्यू भी है जो प्रत्येक उत्पाद के बारे में विस्तार से जानकारी प्रदान करता है। नंबर चौदह, IKEA spare parts. IKEA furniture को जोड़ने के मामले में सबसे बुरी बात यह है कि यदि आप इसका एक छोटे से छोटा टुकड़ा भी खो देते हैं तो आप फर्नीचर को जोड़ नहीं पाएंगे। इसलिए हमें ऐसी मशीनों की बहुत आवश्यकता है। कुछ दुकानों के पास मौजूद इन मशीनों के जरिए आप प्रत्येक टुकड़े के लिए एक डॉलर का भुगतान कर सकते हैं। इतना ही नहीं, आपको उनके रेस्टोरेंट का लगभग समान राशि का एक कूपन भी मिलता है। मुझे लगता है कि ये एक अच्छा तरीका है जिससे लोग आइकिया में और भी अधिक समय बिता सकते हैं। नंबर तेरह, लेगो वेंडिंग मशीन। क्या आप एक लंबी ट्रेन यात्रा पर जा रहे हैं? इस ट्रेन स्टेशन में एक लेगो वेंडिंग मशीन है। इसमें बच्चों को लंबी यात्रा पर व्यस्त रखने के लिए बिल्डिंग सेट बेचे जाते हैं, लेकिन ये सब तभी तक मजेदार और एक खेल रहता है जब तक कि कंडक्टर का उन छोटे टुकड़ों में से एक पर कदम नहीं पड़ता। नंबर बारह, पेंसिल वेंडिंग मशीन। ये रहा स्टेशनरी खत्म हो जाने के बहाने लिखाई से बचने वाले बच्चों को रोकने का तरीका। बस स्कूल में स्टेशनरी वेंडिंग मशीनें स्थापित कर दीजिए। ये बहुत सारे मुद्दों को एक साथ हल कर देगा। ये बेहद सुविधाजनक है और स्कूलों को खुद फंड करने में भी मदद करता है। नंबर ग्यारह, ताजा संतरे के रस वाली मशीन। मुझे ताजा संतरे का रस बहुत पसंद है, लेकिन संतरे को निचोड़ने का समय किसके पास है? सौभाग्य से इसके लिए भी एक वेंडिंग मशीन है। पेड़ से आपके कप तक का विज्ञापन देने वाली ये मशीन आपकी आंखों के सामने संतरे को निचोड़ती है। इसमें रस बर्फ जितना ठंडा होकर निकलता है और ये मशीन हर दिन खुद को साफ भी करती है। नंबर दस, मैनिक्योर मशीन। क्या आपको गुस्सा नहीं आता जब आप नाखून बनवाने का समय नहीं निकाल पाते? सौभाग्य से अब आपको इसके लिए इंतजार नहीं करना है। बस मैनिक्योर वेंडिंग मशीन पर जाइए। इसका इंटरैक्टिव मेन्यू आपको 5000 से अधिक नमूनों में से चुनने की अनुमति देता है, जिसमें मशहूर हस्तियों के छोटे चित्र भी शामिल हैं। एक बार जब आप अपना पैटर्न चुन लेते हैं तो आप बस अपना हाथ अंदर कर दीजिए और बाकी की देखभाल मशीन खुद कर लेगी। नंबर नौ।
हॉट बर्गर। कभी कभी फास्ट फ़ूड इतना भी फास्ट नहीं लगता है, खास तौर पर तब जब आपको लाइन में इंतज़ार करना पड़ता है और मेन्यू बोर्ड की किसी आइटम का नाम लगातार चिल्लाना पड़ता है। खैर, ये मशीन आपके लिए बिना किसी परेशानी के गर्म बर्गर बना देती है। हालाँकि उसके लिए आपको अपनी कार के बाहर ज़रूर निकलना पड़ेगा। ये मशीन कई प्रकार के विकल्प प्रदान करती है, लेकिन इसमें कोई ऐसी सुविधा नहीं है जिससे आप अतिरिक्त केचप भी प्राप्त कर सकें। बर्गर का मूड नहीं है। ये बरीटो बॉक्स आपको 90 सेकंड से भी कम समय में एक गर्म बरीटो बनाकर दे सकती है। क्या आपका पैसा इसमें फंस गया या फिर कोई और दिक्कत है? डरिए मत, अच्छी बात यह है कि इसमें आप ऑन कॉल ग्राहक विशेषज्ञ के साथ वीडियो चैट भी कर सकते हैं। नंबर आठ, सलाद मशीन। बर्गर और बरीटोस को एक तरफ़ रख दें तो कौन कहता है कि आप एक वेंडिंग मशीन से कुछ भी स्वस्थ नहीं पा सकते हैं। किसानों को ये फ्रिज मशीन विभिन्न प्रकार के सलाद कटोरे प्रदान करती है। इन पर एक डॉलर की छूट भी रहती है और इनकी बिक्री हर शाम छह बजे से शुरू होती है। अनसोल्ड कटोरों को अक्सर स्थानीय खाद पेंट्री के लिए दान भी किया जाता है, इसलिए इसमें कुछ भी बेकार नहीं जाता। नंबर सात, फूल वेंडिंग मशीन। नेदरलैंड में ये एक फूलों वाली दुकान की तरह दिखती है, लेकिन ये वास्तव में एक बड़ी वेंडिंग मशीन है। इसमें सभी फूल पूरी तरह से कांच के पीछे हैं और आपके द्वारा भुगतान करने के बाद ही इसके दरवाजे खुलते हैं। वहीं दूसरी ओर अस्पताल की ये वेंडिंग मशीन 24/7 फूल प्रदान करती है। तो इंसानों को किसी दुकान पर बैठाकर ग्राहकों के इंतज़ार में क्यों पकाना, जब फूलों की इस वेंडिंग मशीन द्वारा खुद ब खुद इन्हें बेचा जा सकता है। नंबर छह, बैगेट। एक कच्चे गर्म बैगेट के बारे में क्या ख्याल है? फ्रांस में ये लंबी ब्रेड की रोटियाँ काफ़ी लोकप्रिय हैं, लेकिन अधिकांश बेकरियाँ 24/7 खुली नहीं रहती। तो फिर क्या करें जब चटपटा खाने की इच्छा हो तो? ऐसे में आप इनमें से किसी एक मशीन पर जा सकते हैं। विशेष रूप से तैयार इसका आटा केवल आंशिक रूप से पकाया जाता है और जब आप एक यूरो का भुगतान करते हैं तो ये मशीन इसे कुछ ही मिनटों में पूरी तरह से पका देती है और आपको एक ताजा बैगेट प्रदान करती है। नंबर पांच, किताबें। कम आय वाले मोहल्ले अक्सर पुस्तकों का रेगिस्तान होते हैं, जहां बच्चों की पुस्तकों तक सीमित पहुंच होती है। दुर्भाग्य से ये उनके पढ़ने के कौशल और पृष्ठभूमि ज्ञान को काफी प्रभावित कर सकता है जब वे स्कूल शुरू करते हैं और उनके आगे के जीवन काल के लिए भी। जेट ब्लू ने सौर विद रीडिंग नामक एक कार्यक्रम शुरू किया, जहां वे इन कम आय वाले क्षेत्रों में बुक वेंडिंग मशीन लगाते हैं, जिसके जरिए बच्चे किसी लाइब्रेरी के जैसे ही पुस्तकों को प्राप्त कर सकते हैं। वयस्कों के लिए बिब्लियोमैट मशीन है जो कि दो डॉलर के बदले में कोई भी पुस्तक निकालती है। नंबर चार, लाइव गोल्ड फिश। क्या एक जॉज नामक आपकी पालतू सुनहरी मछली अब नहीं रही? कुछ हद तक दर्द को कम करने का एक तरीका है ये पनडुब्बी जैसी मछली पकड़ने वाली मशीन, जो एक पंजे वाले मशीन की तरह है, लेकिन एक जीवित सुनहरी मछली को पकड़ने के लिए। यदि आप इनमें से एक को पकड़ सकते हैं तो वो आपकी होगी, लेकिन जैसा कि आप देख सकते हैं एक कप में चलती मछली को पकड़ना आसान नहीं है। ये एक पालतू मछली की दुकान के लिए बढ़िया चीज रहेगी। फिर भी मुझे लगता है कि ये अति प्रचलित टैंक थोड़ा क्रूर है और इसे चलाए रखने में काफी कष्ट होता होगा। अगर आप एक और अधिक मुश्किल मछली पकड़ने का अनुभव चाहते हैं तो आप Gold Coast live bait vending machine से मछली पकड़ने के लिए कीड़ों से लेकर स्क्विड तक सब कुछ खरीद सकते हैं। उनके पास पूर्वी तट पर ऐसी सौ से अधिक मशीन है और उनका दावा है कि बाजार में किसी भी दुकान की तुलना में उनका चारा अधिक ताजा है।
नंबर तीन, स्वचलित सुविधा स्टोर। एक स्वचालित किराना स्टोर की कल्पना करने वाला पहला व्यक्ति क्लेरेंस सॉन्डर्स था, जिसने पिगली विगली श्रृंखला की स्थापना की थी, जो पहला स्वयंसेवी स्टोर था। इस अवधारणा से पहले कैशियर आपके सामान को आपके लिए चेकआउट करते हुए एक आधुनिक फार्मेसी की तरह पाए जाते थे। इसने आधुनिक किराने की दुकानों को एक नई डिज़ाइन के लिए प्रेरित किया, जिसमें चेकआउट काउंटर सामने की तरफ़ मौजूद होते थे, लेकिन उसका मन अब भी नहीं भरा था। उसने कीडूजल नामक एक मशीन को भी डिज़ाइन किया था, जो कि एक बड़ी वेंडिंग मशीन की तरह थी। इसके ज़रिए ग्राहकों ने खुद ब खुद चाबी घुमाकर ये चुना कि वो हर सामान की कितनी सामग्री चाहते हैं। अफसोस इस बात का है कि 1940 की तकनीक इस कार्य के लिए पर्याप्त नहीं थी, विशेष रूप से व्यस्तता के दौरान, और कीडूजल लंबा नहीं चला। हालाँकि इसका मतलब ये नहीं है कि ये विचार पूरी तरह से खत्म हो गया। आज शॉप 24 में भी एक ऐसी ही लेकिन अधिक सरल डिज़ाइन मौजूद है। इसमें दूध, कैंडी और कपड़े धोने के साबुन जैसी चीज़ें रहती हैं और एक स्वचालित चेक काउंटर भी है। इसी तरह स्मार्ट मार्ट एक अन्य स्वचालित सुविधा स्टोर है, जहाँ ग्राहक अपनी कार को छोड़े बिना आइटम चुनने के लिए इंटरैक्टिव स्क्रीन का उपयोग कर सकते हैं। इसके चार पोर्ट्स विभिन्न item, credit card reader, ID reader और कैश मशीन को चुनने के लिए एक टच स्क्रीन प्रदान करते हैं। बार्सिलोना में एक ऐसी वेंडिंग मशीन भी है जो एक स्वचालित चेकआउट के साथ कई प्रकार के पेय और स्नैक्स की वस्तुएँ प्रदान करती है। फ्रांस भी कुछ इसी तरह की पेशकश करता है, 24 घंटे स्वचालित दुकानें जो हमेशा खुली रहती हैं। नंबर दो, नीदरलैंड में बाइक डिस्पेंसर किराए पर लें। इस बाइक वेंडिंग मशीन को 2005 में आइंडहोवन नीदरलैंड में पेश किया गया था। ये एक किराए वाली मशीन है और इसके उपयोगकर्ता काम होने के बाद अपनी बाइक वापस कर सकते हैं। यदि आप अपनी बाइक वापस करना भूल जाते हैं तो मशीन के मालिक इसे अपनी आरएफआईडी चिप के साथ ट्रैक भी कर लेंगे। नंबर एक, रोबोमार्ट। यहाँ एक स्वायत्त किराने की दुकान है जो खुद अपने आप को आप तक ड्राइव कर सकती है। ये कोई ऐसी वितरण सेवा नहीं है जिसमें कोई और आपका किराने का सामान पहुंचाता है। इसके बजाय ये मार्ट एक बड़ी वैन है जो आपके कॉल करने से मुलाकात शेड्यूल करने के बाद अपनी पूरी इन्वेंट्री को आप तक ड्राइव करके पहुंचाती है और फिर आप इसके स्टॉक्स में से सामान चुन सकते हैं। इसमें निकलते वक्त आपको भुगतान करने की चिंता की भी कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि जब आप ये ऐप डाउनलोड करते हैं तभी आपका भुगतान का तरीका भी पूछ कर रिकॉर्ड कर लेती है। जब आप अपना पूरा काम कर लेते हैं तो रोबोमार्ट वापस चला जाता है। इसे कहते हैं पहियों पर भोजन। ऐसी कौन सी सबसे दिलचस्प वेंडिंग मशीन है जो आपने कभी देखी हो, और आपको क्या लगता है कि हमें इनमें से किसकी सबसे ज्यादा जरूरत है? मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँ। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे चैनल पर आने के लिए आपका शुक्रिया।